Hi guys, Financial Accounting paper number 5 of your CMA Inter course. This side CA CS Harish Mathariya teaching accounting subject for the various level of professional courses since last 10 year. मैं आप लोगों का CMA Inter का Financial Accounting subject start करने जा रहा हूं, है ना। और कुछ चीजें मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा बेटा। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज है फोकस होना बहुत जरूरी है। सर हमने काफी बार सुना है फोकस फोकस, बट मैं एक बार समझा देता हूं कि क्या इसका मतलब है। जब आप अकाउंटिंग सब्जेक्ट पढ़ रहे हो उसमें भी आप जब कोई स्पेसिफिक टॉपिक पढ़ रहे हो तो आपको उसी के ऊपर ध्यान देना है। आपके दिमाग में बैक ऑफ the mind में कोई और दूसरा सब्जेक्ट नहीं आना चाहिए, है ना। और टेंशन मत लेना, हर टॉपिक के समय मैं आपसे ये फोकस कैसे करना है इसकी प्रैक्टिस करवा के लूंगा। दूसरा, कॉमन सेंस आपसे मैं एक्सपेक्ट करूंगा। जब आप सब्जेक्ट की पढ़ाई करते हो तो कहीं ना कहीं आपको कॉमन सेंस भी अप्लाई करना होता है। काफी बार बच्चे क्या करते हैं कि सब्जेक्ट के अंदर में इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं कि कॉमन सेंस अप्लाई नहीं करते। सर ये प्रोविजन ऐसी होनी चाहिए, सर ये ऐसा होना चाहिए। कहीं ना कहीं आपको कॉमन सेंस भी अप्लाई करना पड़ेगा और वो आपका कॉमन सेंस जागरूक करने की जिम्मेदारी मेरी रहेगी। कैलकुलेटर आपने आपके पास एक अच्छा रखना है, ऑर्बिट या कैशियो का महंगा वाला कैलकुलेटर लेना है, 400-500 रुपए वाला, क्योंकि 100-125 के कैलकुलेटर आते हैं, बहुत जल्दी जवाब दे जाते हैं। एग्जाम के अंदर में एक गलती भी 6 महीने की आपकी कॉस्ट हो जाएगी उसकी, राइट। मल्टी कलर पेन्स बहुत ज्यादा जरूरी है। इंपॉर्टेंट बातें, रेड कलर के पेन से आपने मार्क करके रखना है, रेगुलर टेक्स्ट ब्लू कलर के पेन से, और कोई अमेंडमेंट्स वगैरह होती है तो ग्रीन कलर के पेन से मैं आपको बता दूंगा कि ये आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में या ये अमेंडमेंट है। अमेंडमेंट यानी क्या कि कोई ऐसी नई चीज जो आज तक आपके मॉड्यूल में नहीं थी लेकिन अब इंस्टीट्यूट ने दे दी है। और ऑब्वियस सी बात है, एक रजिस्टर बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन हाँ उस रजिस्टर में आपने सिर्फ अकाउंटिंग सब्जेक्ट के बारे में लिखना है। बचपन में जैसे करते थे एक ही रजिस्टर में 8-10 सब्जेक्ट लिखते थे, वैसा गलती से भी मत करना। सो ये चीजें आपसे एक्सपेक्टेड है। सो प्लीज ये सारे हथियार आपने तैयार रखना है। मेरे बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, थोड़ी बहुत बातें एक बार फिर से बता देता हूँ बेटा। पिछले 10 सालों से अकाउंटिंग सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ और the various level of professional courses, yes और नो। एंड स्पेशली एक मैं मेरी बुरी बात खुद ही बता देता हूँ, एक ही चीज बार बार रिपीट करता हूँ, और जब तक आप लोगों से जवाब ना आए कि सर सारी चीजें समझ में आ गई तब तक हम लोग आगे नहीं बढ़ते हैं, यस और नो। अब सर हम तो रिकॉर्डेड लेक्चर देख रहे हैं तो हम कैसे जवाब देंगे, इसीलिए मैं एक ही चीज को 3-3 4-4 बार एक्सप्लेन करता हूँ, यस और नो। अगर कभी कोई बच्चे को ऐसा लगता है कि सर ये चीज समझ में आ गई, आप उसे थोड़ा बहुत फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हो, अदरवाइज आपने फास्ट फॉरवर्ड नहीं करना है। How to study और स्टडी प्लानर, ये दो चीजें आपको हर टॉपिक के साथ साथ बताऊंगा। सिंपल सी ये 4 स्टेप आपने फॉलो करना है। CW Inter और CMA Inter का जो मैं सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूं उसके अंदर मैं हर टॉपिक में या फिर इनफैक्ट आप कोई भी सब्जेक्ट के लिए ये 4 स्टेप फॉलो कर सकते हो। अभी मैं आपका ज्यादा कीमती समय इसमें बर्बाद नहीं करूंगा कि स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3, स्टेप 4 क्या है। एक्चुअल में जब मैं आपको एक टॉपिक पढ़ा दूंगा उसके बाद हम लोग ये how to study and ये स्टडी प्लानर के ऊपर आएंगे, उस समय आपको समझ में आ जाएगा ये दोनों कितने काम की चीज है। डन। अब आपका जो पेपर नंबर 5 है Financial Accounting, आ जाओ अब अच्छे से ध्यान देना। 100 मार्क्स का पेपर है, टोटल 3 घंटे आपको इसमें एग्जाम में समय मिलने वाला है, यस और नो। और इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो है वो 25% रहेंगे। वाह सर मस्त मजा आ गया। ये ऑब्जेक्टिव मतलब जितना आप सोच रहे हो ना 10th में 11th 12th में जैसे होते थे उस टाइप के नहीं है, थोड़ी सी लेवल रहेगी इसकी, क्योंकि कोर्स भी बहुत अच्छा है तो उस लेवल के क्वेश्चंस भी आने वाले हैं, राइट। सो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के अंदर में क्या क्या आएगा सर? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, कौन बनेगा करोड़पति, है ना, एक क्वेश्चन चार ऑप्शन, मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन आपने सिलेक्ट करना है। दूसरा आपको मैच the pairs आएगी, जोड़े अलावा मैच the pairs, है ना, मैच the pairs, इधर एक लाइन इधर एक लाइन, जो भी मोस्ट अप्रोप्रिएट है आपने जोड़ना है। उसके बाद ट्रू और फॉल्स रहेगी और फिल इन the blanks. तो ये चार कैटेगरी के आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जिसका वेटेज अराउंड 25% रहेगा पूरे पेपर के, यानी 25 नंबर। और उसके बाद आपका जो अदर टाइप्स के क्वेश्चंस है उसमें शॉर्ट नोट्स रहेगा, descriptive questions, case studies and practical questions भी उसमें रहेंगे। सो वो रहेगा अराउंड 75 मार्क्स का। So objective 25 and other questions 75। और आपका जो पूरा सिलेबस है ये चार कैटेगरी के अंदर में डिवाइड हुआ है। सबसे पहले अकाउंटिंग का basic, first and most important basics of accounts आपके CMA Inter के Financial Accounting सब्जेक्ट के अंदर में है। काफी बार बच्चे मुझे CMA Inter के बच्चे पूछते हैं कि सर हम लोगों को इंटर लेवल पे भी बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स है क्या? जी हाँ बिल्कुल है, क्योंकि इंस्टीट्यूट चाहती है कि जब आप रियल लाइफ में कहीं पे एज अ CMA प्रैक्टिस करो, एज अ CMA जॉब करो, तो आपका जो बेसिक आपने फाउंडेशन में भी देखा है, इंटर में भी आपको है, वो आपका स्ट्रांग रहे और बेसिक्स का एप्लीकेशन आपको रियल लाइफ में भी 500 जगह पे मिलने वाला है। So basics of account syllabus में है, इंपॉर्टेंट है और ये भी हम लोग पढ़ने वाले हैं, राइट। काफी बच्चों ने 11th 12th में 100 में से 100 लेके आए होंगे अकाउंट्स में, कॉमर्स स्टूडेंट्स ने, यस और नो, फिर भी उन्हें बेसिक पढ़ना है क्योंकि सिलेबस का पार्ट है और एग्जाम में आता है। दूसरा, financial statements, profit oriented, non profit oriented organisation के, नॉन प्रॉफिट ओरिएंटेड मंदिर, मस्जिद, चर्च, क्लब, है ना। और उसके बाद कुछ स्पेशल टॉपिक है जिसमें रॉयल्टीज है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज वगैरह काफी सारे ऐसे टॉपिक्स आएंगे। लूंगा बताता हूँ सारे टॉपिक्स कौन से, इसका 20% है। और उसके बाद कंप्यूटराइज अकाउंटिंग एंड एएस लिखा हुआ है, तो वो है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, यस और नो। सो टोटल आपका 25%, 40%, 20 एंड 15। सो पहले जो दो सेक्शन है ये 65% है, तो हम लोग इसी सीक्वेंस में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स 25% आपका रहेगा, then 40% में financial statement, special topic and computerise accounting as well as accounting standards. सारी चीजें एकदम जीरो से बताऊंगा, जैसे कि आप फर्स्ट टाइम अकाउंटिंग सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से हम लोग देखने वाले हैं, है ना। चलो आ जाओ, थोड़ा सा और आगे बढ़ते बेटा, मुन्ना अच्छे से ध्यान देना। सो ये आपका सिलेबस थोड़ा सा डिटेल में, जो चार सेक्शन मैंने आपको भी बता दिए थे ना, ये पहला, दूसरा, तीसरा और ये फोर्थ, चार सेक्शन है। Basics, financial statement, special topic और accounting standards as well as computerised accounting. तो यही चार सेक्शन है। पहला section 25%, then 40, 20 and 15%। So basics of accounts में आपको ये दो स्टडी नोट्स और सब टॉपिक मिलने वाले, fundamentals of accounts and accounting for special transactions. उसके बाद प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में profit oriented, non profit oriented, incomplete records यानी सिंगल एंट्री सिस्टम। बताऊंगा सारी चीजें, ये सिर्फ इंडेक्स है बेटा, है ना। जो बच्चों का 11th 12th commerce होगा या फिर जिन्होंने CW foundation करने के बाद में इंटरमेंट ली होगी, तो शायद वो बच्चे इन टॉपिक्स के नाम के साथ शायद रिलेट कर पा रहे होंगे। पर जो बच्चों की डायरेक्ट एंट्री है, जिन्होंने बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स इसके पहले देखा नहीं है, तो चिंता मत करना, सारी चीजें जीरो से बताने वाला हूं बेटा। और मेरा ऑब्जेक्टिव, मेरा लक्ष्य बस इतना ही है कि आप लोगों को एग्जाम में इसमें एटलीस्ट 80+ नंबर आए, है ना। उसी हिसाब से पढ़ाऊंगा सारी चीजें। सर आप जब पढ़ाओगे तो हमें नोट्स मिलेगी? जी हाँ, आपको नोट्स मिलेगी। सर आप प्रैक्टिस भी करवा के लोगे? हाँ। सर आप थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों भी लोगे ना? हाँ, थ्योरी प्रैक्टिकल और जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो भी मैं क्लास में ही लेने वाला हूँ। इन शॉर्ट, इस फ्रेम के अंदर में जो कुछ आपको दिख रहा है ना, बस उतनी चीजें अच्छे से फॉलो कर लेना। एटलीस्ट अकाउंटिंग सब्जेक्ट में जो मैं बोल रहा हूँ वो एज it is follow करना है। Then partnership accounts भी आपको यहाँ पे मिलने वाला है। पार्टनरशिप में एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ, डिसोल्यूशन, जो बच्चों ने कॉमर्स में पढ़ा होगा 11th 12th में, और नहीं भी पढ़ा होगा तो यहाँ जीरो से बताऊंगा बेटा। Then उसके बाद self balancing ledger, royalties, hire purchase, ये कुछ टॉपिक के नाम है, नहीं पता है छोड़ दो, चिंता मत करना, मैं बैठा हूँ। Then last वाला सेक्शन है accounting in computerised environment as well as accounting standards. So इस प्रकार से आपका टोटल ये 100% सिलेबस रहेगा। सर ये जो वेटेज है ये किसने दिया हुआ है? ये बेटा इंस्टीट्यूट का दिया हुआ वेटेज है, तो मैं ऐसा सोच सकता हूं कि इसी हिसाब से एग्जाम के अंदर में जो भी है क्वेश्चंस आने वाले हैं, राइट। बिल्कुल हम लोग सोच सकते हैं कि इंस्टीट्यूट ने ये दिया बेटा। चलो आ जाओ। सो मेरे प्यारे बच्चों, मैं बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग आप लोगों का स्टार्ट कर रहा हूं। कोई भी अकाउंटिंग सब्जेक्ट स्टार्ट करने के पहले बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग पढ़ना बहुत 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 जरूरी है। अब पहले डिस्क्लेमर दे देता हूं भैया, जो जो बच्चों ने 11th 12th के अंदर में बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स पढ़ा होगा या फिर CWA foundation के अंदर में बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स पढ़ा होगा, तो है ना, with due respect to your knowledge, जो भी आपने आज तक पढ़ा है बिल्कुल आप आपके बैक ऑफ the mind में कहीं ना कहीं रहने दो, लेकिन यहां से जो भी मैं आज से बताने जा रहा हूं वो सारी चीजें अपने दिल दिमाग डीएनए में उतार लेना, क्योंकि मैं ग्रास रूट लेवल से बताने जा रहा हूं अकाउंटिंग के ए से लेकर के जेड तक। ये सब पक्की बात, डन। चलो मैं स्टार्ट करूं बेटा। सो बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला वर्ड है ना आपकी जिंदगी में, सर अकाउंटिंग का मतलब क्या है?
अकाउंटिंग क्यों करते हैं? सर अकाउंटिंग में काफी सारी बेसिक टर्म्स आती है, हमें तो समझ में नहीं आती। सर ये एंट्रीज क्या होती है, सर ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या होते हैं, ऐसी हजारों क्वेरीज आपकी होगी, बट चिंता मत करना, आपकी सारी क्वेरीज इस वीडियो के अंदर में है ना, या फिर यहां से आगे आने वाले वीडियोस के अंदर में मैं सारी क्वेरीज के आपके जवाब देने वाला हूँ, ठीक है, है ना। चल आ जाओ। सो बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग में स्टार्ट करने जा रहा हूँ बेटा। अकाउंटिंग के मीनिंग से आपको बताऊंगा सारी चीजें, आ जाओ। सो सर ये नोट्स हमें मिल जाएगी ना? जी हाँ, ये आप वीडियो देख रहे हो मतलब डेफिनेटली आपके पास में नोट्स है। सो क्या क्या चीजें हम लोग देखेंगे बेटा, एकदम मीनिंग से, नीड क्यों अकाउंटिंग करते हैं, बेसिक टर्म्स, रूल्स कैसे अकाउंटिंग करते हैं, how to pass journal entries, posting, trial balance, final account कैसे बनाते हैं, एंड अकाउंटिंग साइकिल क्या होता है, है ना। हर साल हम लोगों को करना पड़ता है सारी चीजें, है ना। जैसे इस साल अकाउंटिंग किया, इस साल के एंडिंग के जो भी हमारे अकाउंट्स के बैलेंसेस है वो अगले साल कैरी फॉरवर्ड होंगे, फिर अगले साल अकाउंटिंग करेंगे, फिर अगले साल अकाउंटिंग करेंगे। तो अकाउंटिंग साइकिल क्या होता है बेसिकली सारी चीजें बताता हूँ। सो आ जाओ, जीवन में आप पहली बार अकाउंटिंग कर रहे हो, इसी हिसाब से बताऊंगा वन बाय वन। अब तक जो भी मैंने टॉपिक के नाम बोले होंगे, अकाउंटिंग साइकिल है ना, कुछ बेसिक टर्म्स, तो सब भूल जाना। यहां से मैं जीरो से आपका बेसिक्स ऑफ अकाउंट स्टार्ट कर रहा हूं। सो मुन्ना अच्छे से ध्यान दो, सबसे पहला वर्ड आपके जीवन में आया है अकाउंटिंग। एक छोटा सा बच्चा आपके पास में आया चौथी का, भैया भैया दीदी दीदी अकाउंटिंग का मतलब क्या है? आसान भाषा में अकाउंटिंग का मतलब होता है हिसाब किताब रखना। आसान भाषा में अकाउंटिंग का मतलब क्या है बेटा? हिसाब किताब रखना। एक बार मैं फिर से बता देता हूं बच्चों, प्लीज ध्यान देना, आप जो कोई भी प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हो, CA, CS, CMA या 11th 12th, ये बेसिक्स ऑफ अकाउंट का लेक्चर आपने मिस नहीं करना है। ये बहुत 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 ज्यादा जरूरी है, है ना, प्लीज ध्यान दे दो। आ जाओ। सो इन लेमन्स लैंग्वेज, आसान भाषा में अकाउंटिंग का मतलब होता है हिसाब किताब रखना। किसका हिसाब किताब रखना है बेटा? बिजनेस के जो भी ट्रांजैक्शंस है उन सभी का आपने क्या करना है, हिसाब किताब रखना है। मतलब क्या, आप अकाउंटिंग कर रहे हो, यस और नो, है ना। In layman's language to record financial transaction, है ना। अब यहाँ पे जो बच्चों ने 11th 12th वाले बच्चे, उन्होंने डेफिनेशन याद कर लिया होगा जिनको कॉमर्स पढ़ा होगा। Accounting is an art of recording, classifying and summarising the financial, no no no, अभी हमें वो टेक्निकल डेफिनेशन नहीं देखना है, मैं बेस ग्रास रूट लेवल से बता रहा हूं। सो बहुत सिंपल वर्ड में, लेमन्स लैंग्वेज में, आसान भाषा में हिसाब किताब रखना। दिख रहा है बेटा सभी को? चलो आ जाओ, आगे बढ़ रहा हूं बेटा। और सो अकाउंटिंग का लेमन्स लैंग्वेज का मीनिंग बता दिया, ये टेक्निकल लैंग्वेज में आगे सब्जेक्ट में आने वाला है। Accounting is the art of recording, classifying and summarising in a significant manner of transaction at least having a financial character, yes और नो। बट वो टेक्निकल डेफिनेशन हम लोग अभी नहीं देखेंगे, अभी हाल फिलहाल में हम लोग इसी के साथ खड़े रहते हैं, ठीक है, हिसाब किताब रखना। अगला सवाल, क्यों करते हैं अकाउंटिंग? नीड फॉर अकाउंटिंग, क्यों, वाई?
Why accounting? कोई हॉबी है, चलो आज क्रिकेट खेलते हैं, चलो आज बैडमिंटन खेलते हैं, चलो आज अकाउंटिंग कर लेते हैं। नो, अकाउंटिंग ये कोई हॉबी नहीं है, अकाउंटिंग ये कोई हॉबी नहीं है, जरूरी है, मजबूरी है, करना पड़ता है। यस और नो। बिजनेस के हजारों ट्रांजैक्शन को याद करके नहीं रख सकता है, इसीलिए हमें सिस्टमेटिक वे में अकाउंटिंग करना है। So for systematic recording of business transactions और रिकॉर्ड्स। दूसरा, हमें हमारे बिजनेस की औकात का पता लगाना है। जैसे फॉर एग्जांपल, वो एक अमिताभ बच्चन जंजीर पिक्चर में शायद बोलता है, आज मेरे पास गाड़ी है, बंगला है, कार है, तुम्हारे पास क्या है? मतलब वो अपनी औकात यानी अपनी फाइनेंशियल पोजीशन बता रहा था। सो बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन कैसे समझ में आएगी? अकाउंटिंग के जरिए। बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन कैसे समझ में आएगी? अकाउंटिंग के जरिए। जब आप अकाउंटिंग करोगे, बिजनेस के सारे ट्रांजैक्शन, सारे व्यवहार को रिकॉर्ड करके रखोगे, तभी तो आपको समझ में आएगा कि आपके बिजनेस की पोजीशन क्या है। उसके बाद आपके बिजनेस का परफॉर्मेंस कैसा है, परफॉर्मेंस यानी बिजनेस में प्रॉफिट है, लॉस है। अच्छा, ये आगे जितने भी वर्ड दिए ना मैंने, recording, balance sheet, profit and loss account, reporting, ये सब आगे आने वाले हैं। अभी इन वर्ड के चक्कर में मत पड़ना, अभी जो मैं बता रहा हूं बस उतना ही समझना, राइट। आ जाओ थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। सो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस अगर समझना है बिजनेस का तो उसके लिए भी अकाउंटिंग जरूरी है। To communicate the information to the users. अब मुझे एक बात बताओ, बिजनेस के बुक्स ऑफ अकाउंट्स हम लोग मेंटेन कर रहे हैं, बिजनेस के सारे व्यवहार, सारे ट्रांजैक्शंस जिस बुक्स में लिखते हैं उन बुक्स को बोलते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स। सो उस बुक्स ऑफ अकाउंट से हमें मिलती है इंफॉर्मेशन, वो इंफॉर्मेशन हम लोग कम्युनिकेट करते हैं बिजनेस के मालिक को, मैनेजर्स को, एम्प्लॉइज को, यस और नो, और या फिर आसान भाषा में उस बुक्स ऑफ अकाउंट्स के यूजर्स को। ये सब कौन है? मालिक, manager, employee, users of the books of account. तो users of the books of accounts को इंफॉर्मेशन देते हैं और उस इंफॉर्मेशन के भरोसे वो सारे यूजर्स डिसीजन लेते हैं। जैसे मेरे बिजनेस में और नई ब्रांच मैंने स्टार्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, मैं कैसे डिसाइड करूंगा? कोई कबूतर आके थोड़ी बताएगा, एक काम कर हरीश, तू है ना नई ब्रांच स्टार्ट कर, बिजनेस को एक्सपांड कर, बिजनेस को सेल कर दे, बिजनेस में मैनेजर अपॉइंट कर, एग्जिस्टिंग मैनेजर को निकाल दे। ये जितने भी डिसीजंस होते हैं, डिसीजन लेने के लिए मुझे चाहिए इंफॉर्मेशन, और वो इंफॉर्मेशन मुझे कहां से मिलेगी? बुक्स ऑफ अकाउंट से। यस और no? So books of account से इंफॉर्मेशन कम्युनिकेट करेंगे users of the books of account, और वो यूजर्स क्या करेंगे? डिसीजंस लेंगे। यस और नो? सिंपल। और भी कुछ रीजंस हैं, जैसे किससे कितना लेना है। बिजनेस में हम लोग उधारी में, क्रेडिट बेसिस पे उधारी में किसी को पैसे देते हैं तो किससे किससे कितना कितना लेना है, किस किस को कितना कितना देना है, कितने खर्चे हैं, एक्सपेंसेस एंड कितनी इनकम है। सो ऐसी हजारों चीजें हैं जिसकी वजह से हम लोग अकाउंटिंग करते हैं। कुछ मैंने आपके सामने यहाँ पे ले लिए बेटा स्क्रीन पे। सो अकाउंटिंग का मतलब आसान भाषा में हिसाब किताब रखना।
किसका हिसाब किताब रखना? बिजनेस के ट्रांजैक्शंस का। सर ट्रांजैक्शंस मतलब क्या होते हैं? मनी और मनीज वर्थ में, पैसा या पैसे की कीमत में जो भी ऑन इधर साइड एक्सचेंज हो रहा है उस सिनारियो को मैं प्यार से फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन बोलूंगा। सेमी यस और नो, पक्की बात। और उन ट्रांजैक्शंस की हमें पूजा नहीं करनी है, उन ट्रांजैक्शंस को हमें रिकॉर्ड करना है। इसी प्रोसेस को हम लोग प्यार से अकाउंटिंग बोलेंगे। वेट, ये लेमन्स लैंग्वेज है। कुछ बच्चे मन में सोचना शुरू कर दिए होंगे, सर बुक कीपिंग, अकाउंटिंग, ये सारे वर्ड्स आगे आएंगे, चिंता मत करो, मैं लेमन्स लैंग्वेज की अभी बात कर रहा हूं। क्लियर? चलो आगे, पक्का डन। चलो अब नाउ कुछ बेसिक टर्म्स पढ़ते हैं। आ जाओ तो ऊपर एक बार देखो तो क्या क्या चीजें हैं। देखो मैंने आपको अकाउंटिंग का मतलब बताया आसान भाषा में, हिसाब किताब रखना। नीड फॉर अकाउंटिंग क्यों करते हैं, जरूरत क्या है वो बता दिया। नाउ अब आप यहाँ पे खड़े हो, आपका जीपीएस लोकेशन ऑन करके रखना बेटा। आप लोग Financial Accounting सब्जेक्ट पढ़ रहे हो जिसमें हमने मीनिंग ऑफ अकाउंटिंग देखा, नीड फॉर अकाउंटिंग देख लिया, बेसिक टर्म्स ऑफ अकाउंटिंग अब पढ़ने जा रहे हैं। बगैर बेसिक टर्म के आप कोई भी सब्जेक्ट समझ नहीं सकते हो, इसीलिए बेसिक टर्म्स पढ़ना बहुत जरूरी है। आप सभी लोग जानते हो accounting is the language of business. आप सभी लोग जानते हो accounting is the language of business, और कोई भी लैंग्वेज को अगर समझना है तो उसकी बेसिक टर्म्स हमें आनी चाहिए। उसी प्रकार से अकाउंटिंग की भी कुछ बेसिक टर्म्स है, राइट। सबसे पहली बेसिक टर्म फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। काफी बार आपने सुना होगा ट्रांजैक्शन, व्यवहार, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। सो हर वो सिनारियो जहां पे मनी और मनीज वर्थ में ऑन इधर साइड अगर कुछ एक्सचेंज हो रहा है तो सिनारियो को प्यार से मैं क्या बोलूंगा, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। पैसा या पैसे की कीमत में अगर लेन देन हो रहा है, या तो पैसा या पैसे की कीमत में कुछ आ रहा है, या तो पैसा या पैसे की कीमत में कुछ जा रहा है, या तो आ भी रहा है और जा भी रहा है। इन तीनों में से कोई एक कंडीशन भी फुलफिल होती है, या तो इनफ्लो, या तो आउटफ्लो, या तो इनफ्लो आउटफ्लो दोनों, या तो इनफ्लो या तो आउटफ्लो, या तो इनफ्लो आउटफ्लो दोनों। इन तीनों में से कोई एक कंडीशन भी अगर फुलफिल होती है तो यस, उस सिनारियो को फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन बोलूंगा। और उस फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को हमें क्या करना है, रिकॉर्ड करना है with the help of rules of accounting. अभी तक मैंने रूल्स बताए नहीं है, लेकिन रूल्स बताऊंगा बेटा आपको, ठीक है। बेसिक टर्म्स पहले समझ लेते हैं। सो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का मतलब समझ में आया सभी को, right. So if any of the above three condition is satisfied, या तो इनफ्लो हो रहा है मनी और मनीज वर्थ में, पैसा या पैसे की कीमत में, या तो आउटफ्लो हो रहा है, या तो इनफ्लो एंड आउटफ्लो दोनों भी हो रहा है, या तो इनफ्लो एंड आउटफ्लो दोनों भी हो रहा है, इन तीनों में से कोई एक कंडीशन भी फुलफिल हो जाती है तो सिनारियो को फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन बोलेंगे और हम उसे रिकॉर्ड करेंगे।
सो मनी और मनीज वर्थ में एक्सचेंज हो रहा है बिटवीन टू पर्सन और बिटवीन टू अकाउंट्स, तो हम लोग उसे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन बोलते हैं और हमें रिकॉर्ड करना पड़ेगा। नेक्स्ट बेसिक टर्म है बिजनेस। हर एक बच्चे को मालूम है बिजनेस धंधा, सेट ऑफ एक्टिविटीज जो मैं रेगुलर बेसिस पे कर रहा हूं for the purpose of earning profit, उसे हम लोग बोलेंगे, है ना, business. Maybe manufacturing, maybe trading, maybe service sector. Goods मतलब क्या? जिस चीज में मैं डील कर रहा हूं उस आर्टिकल, आइटम, प्रोडक्ट और थिंग को हम लोग प्यार से बोलेंगे goods. Yes और नो? बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स देख रहे हैं, ये सारी चीजें समझना जरूरी है। मैं जानता हूं काफी सारे बच्चों ने बचपन में पढ़ा होगा, लेकिन फिर भी मेरी आदत है फिर से बार बार रिपीट करने की, सो प्लीज समझो, इंपॉर्टेंट है। और जो मैं बेसिक्स बता रहा हूं इसी बेसिक्स की मदद से हम लोग आगे की पूरी अकाउंटिंग करने वाले हैं। सो प्लीज ध्यान देना बेटा अच्छे से। जिस चीज में हम लोग डील कर रहे हैं, जिस चीज में हम लोग धंधा कर रहे हैं, उसी को हम लोग प्यार से क्या बोलते हैं? गुड्स। जिस चीज में रेगुलर बेसिस पे ट्रेड कर रहे हैं। Then most important term, most important term, आ जाओ बेटा सब लोग अच्छे से ध्यान देना, आ जाओ प्लीज ध्यान दे दो सब लोग, प्लीज ध्यान दे दो। एसेट, एसेट प्रॉपर्टी, संपत्ति, एसेट। देखो अब ये क्या चीज है, तो जैसे मैं इसके पहले कुछ एग्जाम्पल्स दे देता हूं, एसेट के कुछ एग्जाम्पल्स दे देता हूं। जैसे कैश एसेट है, कार, मेरे बिजनेस की कार, बिजनेस की कैश, मेरे बिजनेस में जो कंप्यूटर मशीनरी लगाई हुई है, furniture, land, building, etcetera etcetera, ये सब क्या है? असेट है। Cash, car, computer, furniture, land, building, plant, machinery, ये सब मेरे बिजनेस की क्या है? एसेट्स है। ये सब मेरे बिजनेस की क्या है बेटा? एसेट्स है। टेक्निकल लैंग्वेज में अगर बोलना है तो मैं ऐसा बोल सकता हूं, मेरे बिजनेस के हर वो रिसोर्सेस जो मेरे कंट्रोल में है, मेरे बिजनेस के हर वो रिसोर्सेस जो मेरे कंट्रोल में, जिसका बेनिफिट मुझे फ्यूचर में भी मिलेगा, जिसका बेनिफिट मुझे फ्यूचर में भी मिलेगा, उन सारे रिसोर्सेस को प्यार से मैं एसेट बोलता हूं। टेक्निकल टर्म है, अकाउंटिंग का बेसिक टर्म है, one of the most important term asset. Asset यानी आसान भाषा में properties of every description of the business, है ना। प्यार से अगर बोलना है तो properties of every description of the business, yes और नो। जैसे for example cash, car, computer, furniture, land, building, plant, machinery, stock, unsold goods, एक और एग्जांपल आ गया, stock, unsold goods, land, building. Debtors यानी क्या होता है, आगे आएगा, हर वो पार्टी या पर्सन जिससे इन फ्यूचर हमें मनी और मनीज वर्थ में कुछ लेना है, उसे हम लोग प्यार से डेटर बोलते हैं। जैसे बाहुबली ने कटप्पा को उधारी में क्रेडिट बेसिस पे माल बेचा, Goods sold by Bahubali to Kattappa on credit, उधारी में माल बेचा 5,000 रुपीज का। सो बाहुबली कटप्पा को बोलेगा ए कटप्पे तुझसे पैसे लेना है। So Kattappa is debtor of Bahubali. So मैंने कटप्पा को उधारी में माल बेचा, मुझे उससे पैसे लेना है। So Kattappa is my debtor. और वो पार्टी या पर्सन जिससे इन फ्यूचर मनी और मनी जरूरत है, हमें कुछ लेना है, उस पार्टी या पर्सन को हम लोग बोलेंगे डेटर। सर डेटर ये भी असेट में आता है क्या? हाँ, डेटर ये रिसोर्सेस है, मेरे कंट्रोल में है, रिजल्ट ऑफ पास्ट इवेंट है, पास्ट में क्या हुआ था, भूतकाल में माल बेचा था उसको, और इसी से मुझे उससे फ्यूचर में पैसे आने हैं, इकोनॉमिक बेनिफिट है ना, या फिर expected to flow to the enterprise, enterprise में इनफ्लो होने वाला है, इसीलिए डेटर ये भी मोटा मोटी तौर पे मेरे लिए क्या है, असेट ही। उसके बाद ड्रॉइंग, ड्रॉइंग के पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कैपिटल, ड्रॉइंग के पहले बताना चाहूंगा कैपिटल, अच्छे से ध्यान देना। कैपिटल यानी आसान भाषा में क्या है मुन्ना, प्लीज ध्यान दे दो। आसान भाषा में ओनर का बिजनेस में जो कुछ इन्वेस्टमेंट है, ओनर का बिजनेस में जो कुछ इन्वेस्टमेंट है, उस सारी इन्वेस्टमेंट को मैं प्यार से बोलूंगा capital. So investment by the owner in the business will be called as capital. Investment by the owner in the business will be called as capital. Sir जैसे कि मान लो मैंने बिजनेस स्टार्ट किया, मान लो आपको समझाने के लिए मैंने बिजनेस स्टार्ट किया, और बिजनेस स्टार्ट करते समय मैंने उसके अंदर में कैश लगाया था, आपको समझाने के लिए 50,000 रुपए, पानीपुरी का बिजनेस स्टार्ट किया, 50,000 रुपए कैश रखी, पानीपुरी का बिजनेस स्टार्ट किया, 50,000 रुपए कैश रखा है, सो मेरा बिजनेस में इन्वेस्टमेंट हो गया 50,000 का। मैंने पानीपुरी के बिजनेस के लिए कुछ बर्तन, एक लोड गाड़ी है ना, हाथ गाड़ी, रेला लगता है ना वो, है ना, तो एक हाथ गाड़ी लेके आई 10,000 रुपए की, तो 50,000 कैश, 10,000 की वो हाथ गाड़ी जिसके ऊपर पानीपुरी रख के मैं बेचने वाला हूँ, सो टोटल हो गया 60,000। और कुछ बर्तन वगैरह लेके आ गए पूरी रखने के लिए 5,000 के, तो 65,000, 50,000 कैश, 10,000 की लोड गाड़ी और 5,000 के बर्तन वेसल्स, तो टोटल हो गया 65,000 rupees. So investment by the owner in the panipuri business, investment by the owner in the panipuri business is 65,000 rupees. Same yes और no? So 65,000 will be my capital, 65,000 will be my capital of the business. So owner का धंधे में जो कुछ इन्वेस्टमेंट है, ओनर का धंधे में जो कुछ इन्वेस्टमेंट है, उस इन्वेस्टमेंट को मैं प्यार से क्या बोलने वाला हूं, capital. So investment by the owner in money और मनीज वर्थ, पैसा या पैसे की कीमत में ओनर का जो कुछ इन्वेस्टमेंट है उसे मैं प्यार से क्या बोलूंगा, कैपिटल। यस और नो? अब कैपिटल के बिल्कुल अपोजिट है ड्रॉइंग, कैपिटल के बिल्कुल अपोजिट है ड्रॉइंग। देखो तो ध्यान देना, कैपिटल के बिल्कुल अपोजिट है ड्रॉइंग। अब ओनर ने बिजनेस में पैसा लगाया, क्या बोलेंगे, कैपिटल।
ओनर ने बिजनेस से पैसा विड्रॉ किया, उस विड्रॉ को क्या बोलेंगे? ड्रॉइंग। सेम ही यस और नो, पक्की बात। सो ओनर ने बिजनेस से पर्सनल पर्पस के लिए विड्रॉ किया पैसा या पैसे की कीमत में कुछ भी। मान लो मेरा इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, टीवी एसी फ्रिज बेचता हूं। मैं जब घर से निकल रहा था मेरी बीवी मुझे बोली, अजी सुनते हो, आते आते अपने शॉप से एक एसी लेके आना रूम में लगाने के लिए घर के। सो मैंने शॉप से एक एसी लिया और मेरे घर पे पर्सनल पर्पस के लिए भिजवा दिया। वो एसी की कॉस्ट थी मेरे लिए 50,000। सो 50,000 का क्या हो गया? Withdrawal of the investment. मैंने बिजनेस से एसी लिया पर्सनल पर्पस के लिए, तो 50,000 will be drawing. मैंने बिजनेस से एसी लिया 50,000 का पर्सनल पर्पस के लिए, तो 50,000 ड्रॉइंग हो गया। मैं फिर से बिजनेस के लिए घर से निकल रहा था, अजी सुनते हो, बच्चे की स्कूल फीस भरना है, बिजनेस से कैश लेके आना 10,000 रुपए। बिजनेस से कैश बॉक्स से कैश निकाला 10,000 और घर पे बीवी के हाथ में ले जाके दे दिया स्कूल फीस भरने के लिए, कोई भी पर्पस के लिए, personal purpose, household, domestic purpose के लिए, personal household domestic purpose के लिए। बिजनेस से मनी और मनीज वर्थ, पैसा या पैसे की कीमत में अगर ओनर कुछ भी विड्रॉल करता है फॉर पर्सनल, हाउस होल्ड और डोमेस्टिक पर्पस, तो हम लोग उस विड्रॉल को प्यार से क्या बोलने वाले हैं? Drawing. So drawing is nothing but withdrawal of the investment by the owner from his or her business for his household or domestic or personal use. Yes, पैसा या पैसे की कीमत में कोई भी कोई असेट या गुड्स विड्रॉ किया, किराना शॉप वाले ने घर के लिए शक्कर लेके गया बिजनेस से, तो वो भी विड्रॉल हो जाएगा क्या, वो भी ड्रॉइंग हो जाएगा क्या? जी हाँ, वो भी आपका ड्रॉइंग ही रहेगा। यस और नो। Then उसके बाद डेटर के बारे में ऑलरेडी देख लिया था। हर वो पार्टी या पर्सन जिससे इन फ्यूचर हमें लेना है मनी और मनीज वर्थ में। फॉर एग्जाम्पल, बाहुबली ने कटप्पा को उधारी में माल बेचा, कटप्पा is my debtor. अब डेटर का अपोजिट क्या रहेगा? क्रेडिटर, एक्सपेंस, खर्चे। बिजनेस को स्मूथली ऑपरेट करने के लिए हम लोग जो भी पेमेंट करते हैं उन सारे पेमेंट्स को जिसका बेनिफिट हमें इमीडिएट मिल जाता है, जैसे रेंट पे कर रहा हूं, सैलरी पे कर रहा हूं, वेजेस पे कर रहा हूं, वेजेस, लेबर चार्जेस, मजदूरी, salary, rent, printing, stationery, telephone bill, ये सब बिजनेस को स्मूथली ऑपरेट करने के लिए जो भी पेमेंट्स करते हैं वो सारे के सारे खर्चे। Then losses, amount spend किया मैंने बट बेनिफिट नहीं मिला, ना आज मिला ना फ्यूचर में मिलेगा, सो बट नो बेनिफिट, तो जो भी ऐसा हो गया वो सब मेरे लिए क्या हो गया? Loss. Liabilities are the financial obligations of the business. Munna अच्छे से ध्यान देने के बाद फिर से बता देता हूं, हम लोग बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स देख रहे हैं, मुन्ना अच्छे से ध्यान दे, ये बेसिक टर्म्स के बगैर और जो मैं आपको बेसिक बताऊंगा उसके बगैर आगे अकाउंटिंग की दुनिया अधूरी है। So please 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 ध्यान दे दो। लायबिलिटीज are क्या? Liabilities are the financial obligation of the business. Sir मतलब बिजनेस की जो भी ऑब्लिगेशंस है जिनको हम लोग मनी और मनीज वर्थ में मेजर कर सकते हैं। जैसे बैंक से मैंने लोन लिया 10 लाख रुपीस का बिजनेस पर्पस के लिए, सो 10 लाख मुझे वापस करना पड़ेगा।
तो bank loan is my liability. मैंने किसी से पैसे उधार लिए, ऑन क्रेडिट पैसा लिया, मुझे वापस करना पड़ेगा, मेरी लायबिलिटी है। So any amount payable by the business to any third party और आउटसाइडर, है ना, एनी अमाउंट पेएबल, पेएबल यानी देना बाकी, रिसीवेबल यानी लेना बाकी, पेएबल यानी देना बाकी, रिसीवेबल यानी लेना बाकी। So any amount payable to any outsider by the business, जैसे बैंक लोन है, expense payable, expense not yet paid, अभी तक पे नहीं किया, सब लायबिलिटी है। कैपिटल हमने देख लिया। Then creditors, debtor के अपोजिट, पार्टी या पर्सन जिससे इन फ्यूचर कुछ लेना है, डेटर अपोजिट, पार्टी या पर्सन जिसको इन फ्यूचर हम कुछ देने वाले। जैसे मैंने माता शिवगामी से मैंने उधारी में माल खरीदा, तो Shivgami is my creditor, Shivgami is my creditor, मुझे उसे पैसे देना है। इन फ्यूचर हर वो पार्टी जिससे हम लोग इन फ्यूचर कुछ देने वाले मनी और मनीज वर्थ में डिसाइडेड है, तो वो पार्टी या पर्सन मेरे लिए क्या हो गया, क्रेडिटर। जैसे मैंने उधारी में माल खरीदा शिवगामी से, सो शिवगामी को मुझे शिवगामी को देना है, मैं देने वाला हूं शिवगामी को, so Shivgami is my creditor. Income, any amount received और रिसीवेबल फ्रॉम बिजनेस के रेगुलर एक्टिविटी, बिजनेस के जो भी रेगुलर ऑपरेशन है उसको परफॉर्म करने के बाद जो भी अमाउंट हमें मिल गया या मिलने वाला है, उन सारे अमाउंट्स को हम लोग प्यार से क्या बोलने वाले हैं, इनकम। यस और नो? बेस्ट एग्जांपल है इसका सेल, जो भी मैं माल बेच रहा हूं वो सब मेरे लिए क्या है, इनकम। Then उसके बाद रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शंस। अब मुझे एक बात बताओ, बिजनेस में जो भी व्यवहार होते हैं, जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं, क्या रिकॉर्ड करके रखेंगे कि नहीं रखेंगे? जी हाँ, बिल्कुल रखना पड़ेगा, याद थोड़ी ना रख सकते इतने सारे। सो सारे ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करके रखना है with the help of rules of debit and credit. Sir ये डेबिट क्रेडिट क्या है? Don't worry, अभी तक मैंने बताया नहीं है, सो चिंता मत करना, आगे आएगा तब बताऊंगा। सो मुझे सारे ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करके रखना है with the help of rules of debit and credit. Then purchase, purchase का मतलब क्या है? From purchasers point of view purchase मतलब खरीदना। From purchasers point of view purchase मतलब खरीदना। अब परचेस मतलब क्या खरीदना? सब्जी वाला क्या खरीदेगा? जिस चीज में वो डील कर रहा है, माल, सब्जियां। ज्वेलरी शॉप वाला क्या खरीदेगा? जिस चीज में वो डील कर रहा है, यानी ज्वेलरी, सब अपना ये गोल्ड, सिल्वर, हीरा, पन्ना, मोती, ये स्वर्ण। सो परचेस का मतलब होता है परचेस ऑफ गुड्स और रॉ मटेरियल। परचेस का मतलब होता है परचेस ऑफ गुड्स और रॉ मटेरियल। अब मैन्युफैक्चरर कोई है, जैसे कोई शक्कर बना रहा है तो वो शुगर केन खरीदेगा, है ना, गन्ना खरीदेगा, गन्ना उसके लिए रॉ मटेरियल है, उस रॉ मटेरियल से वो बनाएगा शुगर। सो रॉ मटेरियल या गुड्स खरीदना मतलब purchase. So purchase means purchase of goods और raw material. Sale means sale of goods और रॉ मटेरियल। सेल मतलब क्या होता है? ओनरशिप ट्रांसफर किया, किसके अंदर की? गुड्स के अंदर की। माल बेचा, माल का मतलब मालूम है सभी को, हमने देखा जिस चीज में हम लोग डील कर रहे हैं। सो अगर आपके अकाउंटिंग सब्जेक्ट में कहीं पे भी परचेस वर्ड आता है तो समझ जाना परचेस का मतलब होता है परचेस ऑफ गुड्स।
समझ जाना, परचेस का मतलब क्या होता है? Purchase of goods. Sales का मतलब होता है सेल्स ऑफ गुड्स। क्लियर? पक्का? चलो आगे। और सेल मतलब क्या है? सेल ऑफ गुड्स और ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप। ओनरशिप कब ट्रांसफर होती है? लॉ सब्जेक्ट में आप देखोगे। और सेल कब होता है? सेल ओनरशिप ट्रांसफर होने के बाद। ओनरशिप गुड्स के अंदर की होनी चाहिए, एंड ओनरशिप हमने जो ट्रांसफर किया, जो माल बेचा है, फोकट में नहीं, फिर वो समाज सेवा हो जाएगा, कंसिडरेशन होना चाहिए, बदले में आप मनी और मनीज वर्थ में कुछ लोगे सामने वाले से। ये बात समझ आई? सो इतनी चीजें क्लियर हो गई है क्या सभी की? एक बार मैं फिर से रिवाइज करवा देता हूं मेरे प्यारे बच्चों। हम लोग बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स देख रहे हैं। बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग के अंदर में प्लीज ध्यान देना, सबसे पहले हमने देखा मीनिंग ऑफ अकाउंटिंग, आसान भाषा में हिसाब किताब रखना किसका? बिजनेस के ट्रांजेक्शन्स का। क्यों करते हैं? काफी सारी वजह, बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन जानने के लिए, बिजनेस का परफॉर्मेंस जानने के लिए, किससे कितना लेना है, किसको कितना देना है, कितनी इनकम है, कितने एक्सपेंस है, बिजनेस का क्या कहते हैं, और हम लोग इंफॉर्मेशन कम्युनिकेट करना है टू the users, ये सारी वजह है। Then कुछ बेसिक टर्म्स देखी थी, जैसे बिजनेस है, गुड्स है, परचेस है, सेल है, कैपिटल है, asset, drawing, debtors, expense, losses, liabilities, capital, creditors, काफी सारी बेसिक टर्म्स हमने देख लिया। उसके बाद इन्वेंट्री, अच्छे से ध्यान देना, काम काम की टर्म है। अब इस स्लाइड में जो दिख रहा है कंफर्म इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, लिख लो बेटा, अब अच्छे से ध्यान देना, आ जाओ। सो अब मैं बात कर रहा हूं इन्वेंट्री की, प्लीज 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 ध्यान दे दो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। सो आसान भाषा में इन्वेंट्री यानी क्या? अनसोल्ड गुड्स या अनयूज्ड रॉ मटेरियल। सो मतलब मैंने माल खरीदा 10 क्वांटिटी, माल खरीदा 10 क्वांटिटी, माल बेच दिया मैंने 7 क्वांटिटी। सो कितना मेरे पास में अनसोल्ड है? 3 क्वांटिटी। उसी को मैं इन्वेंट्री या स्टॉक बोलूंगा। उसी को मैं क्या बोलूंगा प्यार से? इन्वेंट्री और स्टॉक, यस और नो। सो प्लीज एक बार ध्यान दे दो, एक बार फिर से अच्छे से सब लोग। इन्वेंट्री या फिर स्टॉक या अनसोल्ड गुड्स या unused raw material, unsold goods या अनयूज्ड रॉ मटेरियल क्या होता है बेसिकली, एक बार ध्यान दे देना सब लोग। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मेरा मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, मैंने शुगर मैन्युफैक्चर कर रहा हूं, मैंने गन्ना, शुगर केन गन्ना खरीदा 1 टन, है ना, 1 टन गन्ना परचेस किया, 0.6 टन यूज कर लिया, तो 0.4 टन अभी भी बाकी है, तो वो अनयूज्ड रॉ मटेरियल है, तो वो मेरे लिए इन्वेंट्री है। मैंने ये पेन बेचने का बिजनेस स्टार्ट किया, मैंने 100 क्वांटिटी परचेस किया, 100 में से 80 पेन मैंने सेल कर दिया, सोल्ड आउट, तो 20 जो बचे मेरे पास गोडाउन में, वो मेरे लिए क्या है, या मेरे शॉप में या मेरे गोडाउन में जो माल बचा है जो अभी तक सेल नहीं हुआ, जो बिका नहीं, वो क्या है मेरे लिए इन्वेंट्री है। टेक्निकली उसको इन्वेंट्री बोलते हैं, प्यार से स्टॉक बोलना है तो स्टॉक भी आप बोल सकते हो। So inventory is the technical term, या नॉर्मल मैं ऐसा बोल सकता हूँ स्टॉक ऑफ अनसोल्ड गुड्स और अनयूज्ड रॉ मटेरियल। उसके बाद इस ब्रह्मांड का सबसे इंपॉर्टेंट, बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स में सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अब स्टार्ट होने जा रहा है, जिसका नाम है कैपिटल एक्सपेंडिचर। एक बार आपको बता दूं कि अकाउंटिंग सब्जेक्ट हम लोग देख रहे हैं, Accounting, hello, accounting subject हम लोग देख रहे हैं बेटा। अकाउंटिंग के अंदर में सबसे पहले हमने बेसिक टर्म्स, कुछ meaning of accounting, need for accounting, basic terms, ये सारी चीजें देखी, राइट। अब ध्यान देना, <clears throat> basic terms में asset, drawing, debtors, expense, losses. हाँ, एक बार फिर से, asset, drawing, debtors, expense, losses, liabilities, capital, creditors, income, gain, है ना। ये इंपॉर्टेंट बेसिक टर्म्स है। वैसे इसके अलावा भी देखिए बिजनेस, गुड्स, इन्वेंट्री है ना, बट कुछ इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताया, एक बार फिर से बता देता हूँ। Asset, property of every description of the business, जैसे cash, car, computer, furniture, land, building, plant, machinery, asset. Drawing, owner personal purpose के लिए बिजनेस से कुछ विड्रॉल कर रहा है पर्सनल पर्पस के लिए, ड्रॉइंग। डेटर्स, हर वो पार्टी या पर्सन जिससे इन फ्यूचर हमें कुछ लेना है, डेटर। एक्सपेंसेस, बिजनेस को स्मूथली ऑपरेट करने के लिए जो भी हम लोग पेमेंट करते हैं, जैसे रेंट दे रहा हूँ, सैलरी दे रहा हूँ, है ना, वेजेस पे कर रहा हूँ, प्रिंटिंग स्टेशनरी दे रहा हूँ, टेलीफोन चार्जेस दे रहा हूँ, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस दे रहा हूँ, ऑक्ट्राय दे रहा हूँ। ऑक्ट्राय माल को बिजनेस में लेकर आने के लिए काफी बार सिटी लिमिट के बाहर जो जकात नाका ऑक्ट्राय वगैरह होता है ना, लोकल टैक्स, वो दे रहा हूँ। तो ये सब खर्चे बिजनेस को स्मूथली ऑपरेट करने के लिए देते हैं। उसके बाद लॉसेस, पेमेंट या आउटफ्लो तो हो गया, खर्चा कर दिया, लेकिन इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा, ना आज मिलेगा ना फ्यूचर में मिलेगा। तो ऐसे पेमेंट्स को हम लोग प्यार से लॉसेस बोलने वाले हैं। ऐसे पेमेंट को हम लोग प्यार से क्या बोलेंगे? लॉसेस। ध्यान देना। उसके बाद liabilities are the financial obligations of the business. Business की जो भी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन है, जैसे मैंने बैंक से लोन लिया, loan is my liability, yes और नो। उसके बाद bank loan liability, any amount payable liability. Capital, investment by the owner in the business will be called as capital. Investment by the owner in the business will be called as capital. जो भी मनी और मनीज वर्थ में ओनर ने बिजनेस में लगाया अपने जेब से, वो सब कैपिटल है। ओनर ने अपने जेब से जो भी धंधे में लगाया वो सब कैपिटल है, है ना। उसके बाद <clears throat> liabilities, capital, creditors, हर वो पार्टी या पर्सन जिससे इन फ्यूचर हम कुछ देने वाले हैं, क्रेडिटर, अपोजिट डेटर था। Liabilities, capital, creditors, income, business की operating receipt, income, gain. Gain क्या होता है? गेन विदाउट हार्डवर्क, बैठे बिठाए हमें जो कुछ मिल गया उसे मैं प्यार से क्या बोलने वाला हूँ? गेन। विदाउट हार्डवर्क, बैठे बिठाए मुझे जो कुछ मिल गया उसे मैं प्यार से क्या बोलने वाला हूँ? गेन। जैसे बैठे बिठाए प्रॉपर्टी के भाव बढ़ गए, फायदा हो गया। बैठे बिठाए लॉटरी लग गई, फायदा हो गया। बगैर मेहनत के जो मिलता है वो गेन, मेहनत करने के बाद जो कमाते हैं वो इनकम। इनकम का बेस्ट एग्जांपल है सेल, है ना। लॉसेस के कुछ एग्जांपल्स बता देता हूँ। Loss due to fire, loss due to earthquake, loss due to theft, है ना, ये कुछ लॉसेस के एग्जांपल्स हैं। आ जाओ, now most important, very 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 important, capital expenditure. Capital expenditure अच्छे से ध्यान देना बेटा सभी ने। आ जाओ बच्चों, सब लोग प्लीज ध्यान दो बेटा।
मेरे प्यारे बच्चों, ये जो टर्म है ये लाइफ टाइम आपको काम आने वाली है, जो हम लोग अभी देख रहे हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ये दोनों भी टर्म आपको लाइफ टाइम काम आएगी, राइट। अच्छे से ध्यान देना। उसके बाद धीरे से आज मैं आपको बताऊंगा कि अकाउंटिंग एंट्रीज कैसे करते हैं। सो इंपॉर्टेंट है, प्लीज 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 ध्यान दे दो, राइट। सब लोग ध्यान दो बेटा, आ जाओ। इसके लिए मैं एक नया पेज या ब्लैंक स्पेस क्रिएट करता हूं साइड में, आ जाओ। सो प्लीज ध्यान दे दो। कैपिटल एक्सपेंडिचर, ये कौन सी नई टर्म है सर, अच्छे से समझो। अकाउंटिंग सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं सर हम, हाँ Financial Accounting सर, उसमें इंपॉर्टेंट टर्म है बिल्कुल, बहुत ज्यादा। सो कैपिटल एक्सपेंडिचर समझा रहा हूं, प्लीज ध्यान देना। जैसे प्लीज ध्यान दो बेटा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, प्लीज ध्यान दे दो। Capital expenditure